नमस्कार, स्टडी मटेरियल्स में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग झारखंड के अलग अलग ज़िले से काफ़ी कुछ पोस्ट निकल करके आया हुआ है, उस पर हम लोग यहाँ डिटेल से चर्चा करेंगे। आप उसे अप्लाई कब तक कर सकते हैं, कौन कौन सा पोस्ट के लिए निकल के आया है और आपका सैलरी क्या होने वाला है, सभी चीज़ पर हम लोग चर्चा करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे आप तक नए नए वैकेंसी के अपडेट्स जो है बिल्कुल फ्री में मिलते रहेंगे। देखिए यहाँ पर आपका जो जिला जल एवं स्वच्छता समिति बोकारो से जो पोस्ट निकल करके आया हुआ है, इसमें आपका यहाँ पे मेंशन किया गया है। इसमें आपका जो पोस्ट आया है जल जीवन मिशन में, जल जीवन मिशन में आपका जो पोस्ट है आप देख सकते हैं चास से भी निकल करके आया है और आपका तेनुघाट से आपका एम आई एस कोऑर्डिनेटर का इसमें एक एक पोस्ट है। सैलरी आपका पैंतीस हज़ार होने वाला काफ़ी अच्छा है। और वहीं अनिवार्य योग्यता यहाँ पे मेंशन किया गया है, कार्य अनुभव यहाँ भी है और कुछ कंप्यूटर नॉलेज भी आपको चाहिए। वहीं जल पेयजल एवं स्वच्छता प्रमंडल जो है चास और तेनुघाट, इसमें आपका आप देख सकते हैं आईईसी कोऑर्डिनेटर भी चाहिए। इसमें सैलरी देख सकते हैं पैंतीस पैंतीस हज़ार दोनों में होने वाला है। पोस्ट जो है एक एक दोनों में है और आपका क्वालिफिकेशन जो है वह हो सकता है। वहीं आपका स्वच्छ भारत मिशन जो है ग्रामीण, उसके अंतर्गत भी कुछ पोस्ट है, आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका पद जो है आपका डिस्ट्रिक्ट एस बी एम जो है उसमें कोऑर्डिनेटर का है और इसमें आपका चास और तेनुघाट दोनों से आया हुआ है और दोनों में क्या है एक एक पोस्ट आपका है। सैलरी भी काफ़ी अच्छा होने वाला है और योग्यता जो है आप देख सकते हैं एम बी ए या फिर post graduate in degree diploma in rural वगैरह से आपका होना चाहिए। फाइव ईयर का आपका वर्क एक्सपीरियंस भी चाहिए और कंप्यूटर नॉलेज भी आपको होना चाहिए। कुछ यहाँ रूल रेगुलेशन आपको दिए गए हैं, अगर आप योग्यता रखते हैं तो आप अपना सारा डॉक्यूमेंट्स जो है वह पीडीएफ फॉर्मेट में बना करके आपको यहाँ पे जो ईमेल आईडी दिया गया है उसमें पच्चीस तीन दो हज़ार बाईस तक भेज सकते हैं। चलिए हम लोग दूसरा वैकेंसी जो आया हुआ है उसको देखते हैं और आपका यहाँ और डिटेल किया गया है, आपका देख सकते हैं पच्चीस तीन दो हज़ार बाईस तक आप आवेदन कर सकते हैं। वहीं आपका प्रारंभिक मेधा सूची जो होगा आपका सात चार दो हज़ार बाईस बाईस को होगा। वहीं आपका जो लिखित परीक्षा होने वाला है तेईस चार दो हज़ार बाईस को होगा और साक्षात्कार की तिथि आपका छब्बीस चार दो हज़ार बाईस है। तो इम्पोर्टेंट डेट जो है वह भी इसमें बताया गया है कब क्या होगा। चलिए नेक्स्ट वैकेंसी जो है वह देखते हैं क्या है। तो यह वैकेंसी आपका पेयजल एवं स्वच्छता प्रमंडल आपका लोहरदगा से निकल करके आया हुआ है और इसमें भी जल जीवन मिशन जो है उसके लिए पोस्ट है आपका एम आई एस कोऑर्डिनेटर एक पोस्ट है। क्वालिफिकेशन यहाँ पे दिया गया है, आप देख सकते हैं। और इसे जो उसके साथ साथ आपका आई ई सी कोऑर्डिनेटर का एक पोस्ट निकल करके आया हुआ है आपका। उसके बाद आपका पद का नाम जो है आपका यहाँ डिस्ट्रिक्ट एस बी एम से भी कुछ पोस्ट है, देख सकते हैं आप। इसमें भी एक पोस्ट निकल करके आया हुआ है आपका। क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं क्या होने वाला है आपका। और इसे आप जो आवेदन कर सकते हैं। दूसरा वैकेंसी जो है आपका रांची समाहरणालय रांची से आया हुआ है और इसमें जो पोस्ट निकल करके आया हुआ है आपका जिला बाल संरक्षण पदाधिकारी का पोस्ट है। इसमें जो पोस्ट का संख्या है आपका, पदों की संख्या उसमें एक है आपका, देख सकते हैं। एज दिया गया है आपका पैंतीस से पैंतालीस वर्ष होना चाहिए। सैलरी भी मेंशन किया गया है तैंतीस हज़ार दो सौ पचास रुपये होने वाला है। और यहाँ पे आपका शैक्षणिक योग्यता भी मेंशन है। कार्य अनुभव कुछ मांगा गया है, लगभग पाँच ईयर का आपका कार्य अनुभव होना चाहिए। वहीं संरक्षण पदाधिकारी संस्थागत देख रेख, इसके लिए भी एक पोस्ट निकल करके आया हुआ है। इसका एज देख सकते हैं, सैलरी आपका इक्कीस हज़ार होने वाला है और इसमें योग्यता जो है मांगा गया है आप यहाँ मेंशन किया गया है। उसके बाद आंकड़ा विश्लेषक का भी है, एक पोस्ट निकल करके आया हुआ है आपका। सैलरी इसमें देख सकते हैं कितना होने वाला है और यहाँ पर आपका मेंशन किया गया है आपका योग्यता क्या होगा, डिग्री क्या होगा। इसमें भी आपको कुछ टू ईयर का आपका अनुभव मांगा गया है। अगर अप्लाई करने का बात करें और कुछ विशेष है आप देख सकते हैं यहाँ पे मेंशन किया गया है आपका। अगर अप्लाई करने का बात करें तो इम्पोर्टेंट डेट जो यहाँ पे दिया गया है आपका वह यहाँ पे मेंशन किया गया है आपका। आवेदन आप इक्कीस तीन दो हज़ार बाईस तक आप इसे कर सकते हैं। आवेदन कैसे करना है तो आवेदन आवेदकों को क्या करना है के लिए विहित प्रपत्र में आवेदन जो है वह रजिस्टर्ड डाक या स्पीड पोस्ट कुरियर से स्वीकार किया जाएगा। आपका जो आपका यहाँ पे पता दिया गया है उस पर आवेदन करना है। अधिक जानकारी के लिए आप यहाँ पे जो वेबसाइट है उस पर विजिट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट वैकेंसी जो आपका आया हुआ है उस पर देखते हैं क्या वैकेंसी है आपका। तो यह भी वैकेंसी आपका रांची जिला से ही है। आपका स्वच्छ स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग से है आपका। इसमें आपका जो पोस्ट निकल करके आया हुआ है वह है परियोजना समन्वयक आयुष का। पदों की संख्या एक है। कोटि में क्या है, अनारक्षित है। इसे आप अप्लाई कर सकते हैं पंद्रह तीन दो हज़ार बाईस तक। और आपको करना क्या है, इसमें आवेदन करने के लिए आपको यहाँ पे जो ईमेल आईडी दिया गया है उसमें अपना डॉक्यूमेंट्स को क्या है भेजना है। अधिक जानकारी के लिए आप इसका जो वेबसाइट है वहाँ पे विजिट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट वैकेंसी जो आपका है वह कहाँ से आया हुआ है देखते हैं हम लोग। यह जो वैकेंसी आपका गिरिडीह जिला से है और आपका प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना के अंतर्गत इसमें आपको रखा जाएगा। इसमें आपका जो पोस्ट है आप देख सकते हैं जिला योजना समन्वयक का है एक पोस्ट, वहीं योजना सहायक का भी एक पोस्ट निकल करके आया हुआ है। योग्यता का बात किया जाए तो जिला योजना समन्वयक का जो है वह यहाँ पे मेंशन किया गया है। स्नातकोत्तर चाहिए, सामाजिक विज्ञान, जीव विज्ञान, पोषण, औषधि वगैरह में आपका चाहिए। पोस्ट एक है, सैलरी इसमें पैंतीस हज़ार आपका होने वाला है। वहीं योजना सहायक का भी एक पोस्ट आया हुआ है और इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे मेंशन है आपका योग्यता क्या होने वाला है। उसके साथ साथ आपका, उसके साथ साथ आपका यहाँ पर कंप्यूटर भी, कंप्यूटर नॉलेज के साथ साथ आपका टाइपिंग भी चाहिए योजना सहायक के लिए। आप इसे अगर अप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ एज के बारे में बताया गया है, आप देख सकते हैं एज आपका क्या होना चाहिए। तो यहाँ पे जो वेबसाइट है उस पर विजिट कर सकते हैं आप, जा कर के वहाँ से फॉर्म जो है आप डाउनलोड कर लीजिए। आपका जो चयन होगा अब उसका मापदंड क्या है आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो इसे क्या है आप यहाँ विजिट कर सकते हैं जा कर के। आप यहाँ जो दिया गया है वहाँ पे आप फॉर्म को आवेदन ऑनलाइन जो है J A P I T में वेबसाइट में जो है वहाँ पे जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं आप। अगर आप योग्यता रखते हैं तो यहाँ पे देखिए दिया गया है बीस तीन दो हज़ार बाईस तक इसे आप अप्लाई कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आपको यहाँ पे वेबसाइट दिया है तो वहाँ पर विजिट कर सकते हैं। ओके, थैंक यू. यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।